हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके लिए जैसे आटा होता है, आटा किस तरह से खाना चाहिए, तो आपको chokar वाला आटा खाना चाहिए। आटे में chokar की मौजूदगी जो होती है, आटे में chokar जब होता है तो वो आंत पेट में होने वाली मरोड़ से निजात मिलती है। chokar का सेवन करने से शरीर में फैट की मात्रा जो है नहीं बढ़ती, कम होती है। chokar के सेवन से पेट की सारी गंदगी साफ़ होती है और किसी भी तरह की दिक्कत नहीं होती है। तो chokar मिक्स आटा ज़रूर खाएं, खाने से आमाशय के घाव को ठीक होने में मदद मिलती है। तो देखिए, chokar को हमने निकाल के रख लिया। अगर आपको chokar नहीं मिलता है तो व्हीट ब्रान देखिए, ये अमेज़न में कहीं भी आप ऑनलाइन बुक करें, सौ रुपये का तीन सौ ग्राम मिल जाएगा। ये काफ़ी आराम से मिल जाता है, हेल्दी होता है। इसे आप अपने डाइट में ज़रूर शामिल करें, क्योंकि गेहूं के chokar में बड़े-बड़े गुण पाए जाते हैं, जैसे कि इसमें calcium, magnesium, potassium, phosphorus, vitamin E, B complex. ये भूख को भी बढ़ाता है। ये जितने भी हमारे शरीर में पाचन तंत्र संबंधी प्रॉब्लम होती है वो सारा स्वस्थ करता है, उनको मजबूत बनाता है, कब्ज को दूर करने में मदद करता है, सहज ही मल त्याग करने में बहुत ही लाभदायक होता है। ये पाचन संबंधी जो भी प्रॉब्लम होती है, जो भी गड़बड़ी होती है, ये सारी चीज़ों को दूर करता है। आपके पेट से जुड़ी सारी समस्याएं दूर होंगी अगर आप chokar yukt aata खाएंगे। देखिए हमने आटे को किस तरह गूँथा, बस इसको थोड़ा सा आप ध्यान देना है कि रोटी को जब बनाएं तो आटा जो हम परथन लगाते हैं, इसमें सूखा आटा यूज़ करते हैं, उसमें हम थोड़ा सा बारीक आटे का यूज़ करें, फिर आपको पता नहीं चलेगा कि रोटी किस आटे से बनी है। अच्छी भी लगेगी, हेल्दी भी होगी, टेस्ट भी अच्छा रहेगा। तो आप छिलका सहित गेहूं का अपने डाइट में ज़रूर शामिल करें, आपके स्वास्थ्य के लिए काफ़ी अच्छा होगा, वेट भी कम होगा। तो जो हम आटा मार्केट से लाते हैं, बाज़ार में जो मिलने वाला आटा होता है वो महीन होता है, उसकी रोटी भी सॉफ्ट बनती है, लेकिन वो ख़तरनाक होती है, वो हमारे स्वास्थ्य के लिए अच्छी नहीं होती है। तो गेहूं की बात करें तो इसके chokar में बहुत सारे गुण पाए जाते हैं, बहुत सारे विटामिन्स पाए जाते हैं, इसलिए हमें chokar का इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी होता है। chokar yukt आटे का जब हम इस्तेमाल करते हैं तो हमारी जो आपकी कब्ज होगी, कब्ज की समस्या दूर होगी। इससे आंतों में चिपका हुआ मल और गंदगी जो है वो साफ़ हो जाएगी। आंतों के साफ़ रहने से जो गैस नहीं बनती है, पेट फूलने की समस्या नहीं रहती है, पेट में भारीपन नहीं होता है। वीडियो को ना लंबा करते हुए अब आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।